अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ gujiya की recipe. होली आए और मैं gujiya ना बनाऊँ, ऐसा कैसे हो सकता है। तो बिल्कुल परफेक्ट हलवाई जैसा gujiya बना के घर पे ही तैयार करेंगे तो बहुत क्रिस्पी और टेस्टी भी बनेगी। तो, तो एक मैं तोड़ के दिखा देती हूँ, देखिए स्टफिंग भी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैंने एक कप मैदा ले लिया है और थोड़ा सा और मतलब सवा कप ये लगभग है मैदा ले लिया है मैंने। और इसमें मैंने ऐड कर दिया है एक कप गेहूं का आटा। आप चाहें तो टोटल पूरा मैदा से बना सकते हैं, मैं आधे आधे लगभग मिक्स करके बना रही हूँ। और उसके लिए मैंने आधा कप घी लिया है, तो पूरा घी नहीं डालेंगे, एक साइड एक साथ थोड़ा थोड़ा घी इसमें डाल के हम मिक्स करेंगे। हाथों से ऐसे मसलेंगे ताकि सारे आटे में घी अच्छे से चला जाए, इसका मोयन परफेक्ट लगे। थोड़ा सा और मैं घी डाल देती हूँ और घी डाल के ऐसे हाथों से मसल लेंगे इसको। मसलेंगे ना तो मसलने के बाद हम इसे चेक करेंगे मुट्ठी बना के, जब ये बिखरेगा नहीं तो ये परफेक्ट है मोयन इसका। और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक हार्ड आटा लगा के रेडी कर लेंगे और इसे 10 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। टच करने से पता चल रहा होगा कि ये हार्ड है। gujiya का आटा थोड़ा सा हार्ड ही बनाते हैं, सॉफ्ट नहीं बनाते हैं। थोड़ा सा मैंने बादाम लिया है, दो चम्मच कढ़ाई में घी डाल के उसमें बादाम और थोड़ा सा ही kaju और तीन से चार चम्मच मैंने इसमें चिरौंजी लिया है, डाल के भून के निकाल लिया है। और उसी घी में मैंने आधा कप सूजी डाल दिया है। सूजी को भी मीडियम फ्लेम पे हम भून लेंगे, हल्का सुनहरा कलर जब आ जाए उतना भूनना है हमें। तो कलर चेंज हो गया है, ये हल्का सुनहरा कलर आ गया है, खुशबू भी अच्छी आ रही है, तो उसको निकाल लेते हैं। उसी कढ़ाई में मैंने आधा कप से ज़्यादा नारियल का बुरादा डाल के उसे भून लिया है। एक से दो मिनट में बुरादा भून जाता है। एक पाव मैंने खोआ लिया है, खोए को तोड़ के मैंने डाल दिया है कढ़ाई में। फ्रिज में रखने से ये जम गया था तो इसको मैंने तोड़ के डाल दिया है। कलछी की हेल्प से इसको मसल के अच्छे से फोड़ लेंगे और फोड़ के इसको भी थोड़ा सा भून लेंगे एक मिनट के लिए। एक मिनट में जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा, तो इसको निकाल लेंगे। ड्राई फ्रूट, सूजी और खोआ सभी को मैंने एक छोटे से गमले में डाल के रख दिया है। आधा कप मैंने इलायची पाउडर डाला है और थोड़ा सा दो से तीन चम्मच किशमिश डाल देंगे इसमें। और एक चौथाई कप मैंने चीनी पीस के इसमें ऐड कर दिया है। मिला देते हैं सभी चीज़ों को।
और चम्मच से अच्छे से मिक्स नहीं हो रहा था तो हाथों से हम इसे मिला देंगे। हाथों से मिलाने से ना इत्मीनान हो जाता है कि ये अच्छे से मिक्स हो गया है। तो 10 मिनट लगभग हो गया है। थोड़ा सा आटे को मैं और पंच मार लेती हूँ 2-3 बार, और ये अच्छे से देखिए आटा सेट हो गया है। मैंने अच्छा खासा हार्ड गुना था लेकिन थोड़ा सा सॉफ्ट हुआ है ये, लेकिन ये gujiya के लिए परफेक्ट है। तो जब भी आप आटा लगाएं इसका हार्ड आटा लगा लीजिएगा gujiya के जो। और मैंने छोटा सा पूड़ी के साइज़ का बेल लिया है इसको आटे को, और एक मैंने gujiya का सांचा लिया है। थोड़ा सा ये छोटा हल्का सा लग रहा है, थोड़ा सा और मैं इस पे बेलन चला लेती हूँ ताकि ये प्रॉपर आ जाए इसके सांचे में। और इसको बीच में इस तरीके से रख देंगे, रख के थोड़ा सा हम हल्का सा दबा देंगे ताकि इसमें गहरा हो जाए। ये इसमें मैंने 2 चम्मच लगभग स्टफिंग डाल दिया है और किनारों से घुमा घुमा के अच्छे अच्छे से इसे पानी लगा देंगे। अगर पानी नहीं लगाएंगे ना तो जब हम फ्राई करने जाएंगे तो ये gujiya खुल जाएगी। तो जब खुलेगी gujiya तो पूरा तेल ख़राब हो जाएगा। तो पानी लगाना बहुत ज़रूरी है और अच्छे से हाथों से इसको दबाएंगे ताकि ये बढ़िया से चिपक जाए। तो इस तरीके से देखिए एक gujiya मैंने भर के तैयार कर लिया है। तो इसी तरीके से हम सभी gujiya को भर के तैयार कर लेंगे एक एक करके। और गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ा के उसमें तेल को गरम कर दिया है। तेल मीडियम फ्लेम पे गरम है। इस तरीके से मैंने देखिए पूरा ट्रे भर के gujiya बना लिया है। तो चलिए इसको हम फ्राई कर लेते हैं। तो अभी तेल अच्छा खासा गरम है तो मैं फ्लेम को मीडियम कर देती हूँ और मीडियम फ्लेम पे इसे gujiya को डालेंगे। और gujiya हमें पूरा भर के कढ़ाई में डालना है, जितना तेल हो ना उतना gujiya पूरा डाल दीजिएगा, क्योंकि थोड़ा बहुत अगर डाल के हम इसे फ्राई करेंगे ना तो इससे gujiya के ऊपर बबल्स आ जाएंगे। तो जितना कढ़ाई में आपके आ जाए, जितना तेल है उतना पूरा उसमें भर दीजिएगा। और मीडियम फ्लेम पे इसे इस तरीके से गोल्डन कलर का होने तक इसे हम फ्राई कर लेंगे। वीडियो पसंद आ रही हो तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और एक बेल आइकन भी होता है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि कोई भी मैं वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आप सबके पास उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो इस तरीके से दूसरा बैच भी फ्राई हो गया है। देखिए जिस परात में हमने आटा गूँधा था वो पूरा भर के हुआ है और एक प्लेट में भी एक प्लेट भर के हुआ है। सवा दो कप आटा था पूरा टोटल, तो उसमें इतना बन के तैयार हुआ है। अगर इसमें आप चाहें तो चाशनी भी बना के डाल सकते हैं, लेकिन पर्सनली मुझे चाशनी वाला gujiya उतना पसंद नहीं है। ये सूखा वाला ही gujiya मुझे बहुत पसंद है, इसलिए मैं आ, मैंने सूखा ही बनाया है। अगर आपको चाशनी वाला बनाना हो तो चाशनी आप ऊपर से एक कप चीनी का और एक कप पानी का बना के और उसमें ये gujiya फ्राई करके डाल सकते हैं। लेकिन जो चाशनी वाली gujiya बनती है ना, उसमें जो कसार बनता है, इसका जो स्टफिंग हमने बनाया था तो उसमें हम चीनी का इस्तेमाल नहीं करते हैं। हमने इसमें स्टफिंग में चीनी डाला है क्योंकि मुझे सूखा बनाना था, चाशनी वाला नहीं बनाना था, इसलिए। तो इस बात का ध्यान देना है कि अगर आपको चाशनी वाला बनाना है तो स्टफिंग में चीनी मत डालिएगा, अगर सूखा इस तरीके से बनाना है तो स्टफिंग में चीनी जाएगा। तो चलिए अब इसी वीडियो के साथ अब इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।